नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चार और पाँच अक्टूबर मकर राशि के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि 33 कोटि देवी देवताओं ने दे दिए हैं भारी संकेत। अब आपके जीवन काल में आने वाले दो दिनों के अंदर एक लंबी छलांग लगाएगा। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि अब आपका धैर्य का बांध भर चुका है। जीवन काल में अब खुशियां आने वाली है। जी हाँ दोस्तों, अब हो जाएं तैयार जीवन काल में आनंद लेने के लिए। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि आप यह बात जानते हैं कि ईश्वर के घर देर होता है लेकिन अंधेर कभी नहीं होता। जी हाँ दोस्तों, वह अपने भक्तों के ऊपर हमेशा नजर रखते हैं। जी हाँ दोस्तों, और यह समय आपकी बारी आ चुका है। भगवान महादेव और धन के देवता कुबेर जी के आशीर्वाद से आने वाले दो दिनों के अंदर जो चमत्कार आप सभी को देखने को मिलेंगे दोस्तों, यकीन मानिए आपके होश उड़ जाएंगे। साथ ही दोस्तों, यह घटना आप सुनेंगे तो दोस्तों खुशी के आंसू आप रोक नहीं पाओगे। पूरे परिवार में खुशियों का जश्न मनाएगा। जहां दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि दोस्तों जीवन काल में धैर्य रखना तो कोई आपसे सीखे, चाहे कैसी भी परिस्थितियां हो, कितने भी संकट हो, समस्याएं हो, आपने कभी भी अपने मन में लालच नहीं आने दिया। दोस्तों, हर मुश्किल परिस्थितियों में भी आप जैसे तैसे करके अपना जीवन यापन किए हैं, लेकिन दोस्तों कोई गलत रास्ते पर आपने कदम नहीं रखा। जी हाँ दोस्तों, और यही धैर्य है, यही सब्र है जिसका फल यह समय आपको तैंतीस देवी देवताओं के आशीर्वाद से मिलने वाले हैं। भगवान भोलेनाथ और कुबेर जी महाराज के आशीर्वाद से आने वाले दो दिनों के अंदर आप सभी के जीवन काल में बहुत ही महत्वपूर्ण बदलाव होंगे। जो जो सपने आपने सोच के रखे हैं दोस्तों, वे सभी सपने आपके यह समय पूरा होने वाला है। परंतु दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि यह समय आपको कुछ विशेष बातों को भी ध्यान रखना होगा। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि यह समय आपके लिए बहुत ही शुभ स्थिति है, बहुत ही अच्छे मौके हैं जिनमें आपको बहुत ही ज़्यादा लाभ होगा। लेकिन दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि जो लोग जो आपके दुश्मन, जो शत्रु आपके लिए पिछले समय मुसीबत बन के खड़े हैं दोस्तों, आपको तो उनसे सावधान रहना ही होगा। दोस्तों, ये आपका दायित्व होता है, क्योंकि दोस्तों भगवान भोलेनाथ कहते हैं कि जो खुद की रक्षा करता है हम उसकी रक्षा करते हैं। दोस्तों, सब कुछ दूसरे के ऊपर कभी नहीं छोड़ना चाहिए और आपको अपने कर्तव्य को हमेशा निभाना चाहिए। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो को आप बिल्कुल ही मिस ना करें और एक कर्मठ इंसान की तरह वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। हर बातों को बारीक से समझिएगा, कौन सी विशेष लाभ आपको प्राप्त होने वाले हैं जो कि दोस्तों आपके कर्मों का फल है। साथ ही कौन सी विशेष सावधानियां यह समय आपको रखनी है, कौन सी विशेष महत्वपूर्ण बातों को आपको ध्यान रखना है जो कि आपका कर्तव्य है, और कौन सी कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे और किन क्षेत्रों में आपको कार्य करने से लाभ की प्राप्ति होगी, और भगवान महाकाल के आशीर्वाद से आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या सुधार होंगे। तो दोस्तों अंत तक देखिएगा। उससे पहले दोस्तों, जो भी व्यक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय महादेव जय कुबेर देव लिखेंगे दोस्तों, भगवान महादेव और कुबेर जी का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा। तो दोस्तों जरूर लिखें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें। तो आइए दोस्तों बात करते हैं श्री कृष्ण जी के अच्छे ज्ञान से, एक अच्छे विचार से, जो कि दोस्तों आपको इन दिनों में एक इच्छा शक्ति जागृत करेगी और दोस्तों आपके आने वाले जीवन काल में यह बातें अमृत के समान होंगे। कि दोस्तों एक राजा था, वह जब भी मंदिर जाता तो दो भिखारी उसके दाएं और बाएं बैठा करते थे। दाएं तरफ वाला कहता है, ईश्वर तूने राजा को बहुत कुछ दिया, मुझे भी दे दे। तो बाएं तरफ वाला कहता है, हे राजा, ईश्वर ने तुझे बहुत कुछ दिया, मुझे भी कुछ दे दे। दाएं तरफ वाला भिखारी बाएं तरफ वाले से कहता है, ईश्वर से मांग, वह सबकी सुनने वाला है। बाएं तरफ वाला जवाब देता है, चुप कर मूर्ख। एक दिन राजा ने अपने मंत्री को बुलाया और कहा कि मंदिर में दाएं तरफ जो भिखारी बैठता है वह हमेशा ईश्वर से मांगता है, तो अवश्य ईश्वर उसकी सुनेगा, लेकिन जो बाएं तरफ बैठता है वह हमेशा मुझसे ही मांग करता है, वह हमेशा मुझसे ही मांग करता रहता है। तो तुम ऐसा करो कि एक बड़े से बर्तन में खीर भर के उसमें स्वर्ण मुद्रा डाल दो और वह उसको दे आओ। मंत्री ने ऐसा ही किया। अब वह भिखारी मजे से खीर खाते खाते दूसरे भिखारी को चिढ़ाता हुआ बोला, हूँ हूँ बड़ा आया, ईश्वर देगा, यह देख राजा से मांगा मिल गया ना। खाते खाते जब उसका पेट भर गया तो उसने बची हुई खीर का बर्तन उस दूसरे भिखारी को दे दिया और कहा, ले पकड़, तू खा ले मूर्ख। अगले दिन जब राजा आया तो देखा कि बाएं तरफ वाला भिखारी तो आज भी वैसा ही वैसा बैठा है, लेकिन दाएं तरफ वाला गायब है। राजा ने चौंक कर उससे पूछा, क्या हुआ, तुझे खीर से भरा बर्तन नहीं मिला? भिखारी ने जवाब दिया, जी मिला था राजा जी, क्या स्वादिष्ट खीर थी, मैंने खूब पेट भर कर खाई। फिर राजा ने बोला कि फिर क्या हुआ? फिर जब मैंने पेट भर कर खाया तो वह जो दूसरा भिखारी यहाँ बैठता है, मैंने उसको देखकर कहा, मूर्ख हमेशा कहता रहता है ईश्वर देगा, ईश्वर देगा, ले खा ले। राजा मुस्कुरा कर बोला, अवश्य ईश्वर ने उसे दे ही दिया। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों आप इन बातों को समझ पाए हैं, कृष्ण जी के इस अच्छे ज्ञान को समझ पाए हैं, तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य करें और इनके लिए लिख दें जय श्री कृष्ण, राधे राधे। तो आइए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि भगवान महाकाल और कुबेर जी देवता आपको इन दिनों में क्या-क्या खुशखबरियां देने वाले हैं, आपके घर के माहौल में, स्वास्थ्य, बिजनेस, व्यापार में क्या-क्या कामयाबी आपको मिलने वाले हैं। बात करते हैं पूरे विस्तार से। दोस्तों यह दो दिनों का जो समय आपके लिए होगा, भगवान महाकाल और कुबेर जी के आशीर्वाद से आपका गृह स्थिति बहुत ही अनुकूल रहेगा।
परिवार के साथ अच्छे से दिन बीतेगा। स्थान परिवर्तन संबंधी कोई योजना बन रही है तो आज उस पर कोई महत्वपूर्ण कार्य संपन्न हो सकता है। घर में नजदीकी संबंधों के आने से उत्सव भरा माहौल रहेगा। किसी विशेष कार्य को पूरा करने की योजना बन रहा है तो दोस्तों वह अवश्य सफल होगी। संतान की किसी उपलब्धि से मन में सुकून और खुशी मिलेगी। मित्रों तथा रिश्तेदारों के साथ भी मेल मुलाकात भी होगी। व्यक्तिगत तथा सामाजिक गतिविधियों में व्यवस्था रहेगी। अनुभवी तथा प्रभावशाली लोगों के साथ समय व्यतीत करने का मौका मिलेगा। साथ ही सामाजिक दायरा भी बढ़ेगा और फायदे नई उपलब्धियां भी प्रदान करेगा। साथ ही साथ दोस्तों उधार दिए हुए पैसे की वसूली भी संभव है। इनके साथ साथ दोस्तों आपको सिर्फ ध्यान यह रखना है कि आलस और लापरवाही आपके लक्ष्य को भटका सकते हैं, इसलिए मन को संयमित रखें तथा झूठे दोस्तों से भी दूरी बनाकर रखना जरूरी है। घर के बड़े बुजुर्गों की राय पर अवश्य ध्यान दें, निश्चित ही आपको उचित समाधान मिलेगा। व्यवसायिक कार्य प्रणाली में कुछ परिवर्तन संबंधी योजना बनेगी। रुके हुए काम पूरे होने की संभावना है, परंतु दोस्तों टैक्स संबंधी फाइलों को कंप्लीट रखें। नौकरी पेशा लोगों को पदोन्नति के अवसर बन रहे हैं, इसलिए अपने कार्यों को पूरी निष्ठा से करें। और दोस्तों कारोबारी मामलों में कोई भी फैसला लेते समय अनुभवी से सलाह जरूर लें, ऐसा करना आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। पारिवारिक सदस्यों के बीच उचित सामंजस्य बना रहेगा। नजदीकी संबंधियों के साथ कोई मेल मुलाकात जैसा प्रोग्राम भी बन सकता है। वहीं दोस्तों आपके लव लाइफ के बारे में बात करें तो पारिवारिक माहौल सुखनुमा बना रहेगा। अविवाहित व्यक्तियों के लिए कोई अच्छा रिश्ता आ सकता है। किसी समस्या को लेकर पति पत्नी में तनाव उत्पन्न हो सकता है। शांतिपूर्ण तरीके से समस्या को सुलझाने का प्रयास करें। प्रेम प्रसंगों से दूर ही रहें। दोस्तों आपके स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए तो डायबिटीज और ब्लड प्रेशर से संबंधित दिक्कतें बढ़ सकती है। इस समय किसी भी कार्य को तनाव में ना लें। स्वास्थ्य ठीक रहेगा। मौसम में बदलाव की वजह से कुछ आलस और सुस्ती आ सकती है, इन पर ध्यान रखें। वहीं दोस्तों अब बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों शास्त्रों में भगवान कुबेर को धन का देवता कहा जाता है। माँ लक्ष्मी के साथ भगवान कुबेर की पूजा करने से जीवन भर भक्तों की किसी भी चीज की कमी नहीं होती। जानकारों के मुताबिक कुबेर मंत्र का जाप करने से अपार धन और धन की प्राप्ति होती है। ज्योतिष शास्त्रों के अनुसार कुबेर मंत्र का जाप करने से भगवान कुबेर की कृपा प्राप्त होती है। दोस्तों यह मंत्र रोज शुक्रवार के दिन स्नान निर्वत होकर करें, आपके घर में धन धान की कभी कमी नहीं होगी। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों आपका भाग्यशाली रंग हरा है और भाग्यशाली अंक दो है। दोस्तों भगवान महाकाल और कुबेर जी का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय महाकाल जय कुबेर देवता जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।